तो नमस्कार दोस्तों आज का यह learning video बहुत ही ज़दा important होने वाले है उन लोगों के लिए जो खास करके option trading करते हैं और option trading के अंदर बहुत बारा बारा loss करता है और किस तरीके से इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ किस तरीके से अपने capture को protect करना है और किस तर करने के बाद आप लोगी इस ट्रेट को hold कर सकते हो किस तरीके से अपने trade को manage करना है किस तरीके से अपने trade को initiate करना ऐसे बहुत सारी сейчас की do पर, कभ मैने यहां पर, यहां पर सेल किया है, 12,20 मिनट पर पर जाकर के दिखुए कूँ कूँ तो लगभग मैने 25 क्वांटिटी के अंदर, मैंने बेंकिक के अंदर काम किया, 49,500 के कौल मैंने बाइं किया, 290 रुपी के भाहु से, वही पर सेल के बारे में बात कर आख लोग तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चलो दोस्तों हम अपने computer screen पर चलते हैं और आपको वहाँ पर बताते हैं किस वज़ी से मैंने trailer लिया और सारा logic हम आपको explain करते हैं तो दोस्तों finally हम लोग computer screen पर आ चुके हैं और उससे पहरे मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि नीचे में जो आप लोगों को मेरा WhatsApp नमर दिख रहा है इस WhatsApp नमर पर आप लोगों को जाना है और join लिकर के message करना है जैसे ही आप लोग मेसेज करोगों तो हम अपने WhatsApp group के अ आप लोग join कर लेना ठीक है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकतो मार्केट में आज करोगो मार्केट अगर बात करोगो तो मार्केट एक दम से कोई momentum नहीं था मार्केट के अंदर कोई भी stressness हमें देखने को नहीं मिला कोई अच्छा का सामे कहीं से भी कोई signal देखने के साथ opening लिया और यहां से मार्केट सपोर्ट बनाया है यहां पर देख तो बार बार सपोर्ट लिया है मार्केट और यहां पर एक resistance था तो दोस्तों मेरा यहां पर trade लेने का एक ही logic था चुकि मार्केट यहां से आ करके एक यहां पर price action को form किया है अगर बात करोगो तो यह काम करता है वहां पर आप लोगों को risk reward को maintain करके चलना होगा तभी आपको profit यहां पर देखने को मिलेगा तो उसी तरीके से आज के date में यहां पर trade लिया हुआ है यह एक बड़े loss से हम लोगों यहां पर पच करके आया हूँ अगर बात करोगे तो यहां पर देखोगे मैं आ यहां पर target के बारे में बात करों तो टार्गेट 89 पॉइंट का था जो कि आप लोग देख सकतो और यहां पर stop loss की बारे में बात करें तो इस्टोप्लोष मात 50 50 पॉइंट के आसपस था देखो 53 का यहां पर stop loss था जैसे ही यहां पर market आया हम यहां से निकल गए market के अंदर तो market ने यहां पर आकरके मेरा stop loss को hit किया, hit करने के बाद market sideways हो गया, इसके बाद थोरा सा up down, up down, up down, up down, मांत 1.500 point के आसपास यह यहां पर momentum हमे देखने को मिला है, यहां पर calculate करके दिखा देता हूँ, देर सो पाइंट के आसपास मार्केट ने एक रेंज बाउंड बनाया उसके बाद क्या हुआ दोस्तों option trading खास करके आप लोग करते हो तो आप लोग ध्यान में रखना कल expiry है expiry जब भी जितना नजदिक आता है option option का जो premium होता है जितना expiry के नजदिक आता है उसका उतना यहाँ पर premium DK होता रहता है यानि कि ठिटा DK होता है होता है दोस्तों option trading अगर आप करते हो तो market एक जगह ही रहेगा sideways भी हो जाता है तो वहाँ पर आप लोगों को ठिटा DK होता है और वहाँ पर premium DK होता है इस वज़े से आपके premium का भाव भी तेजी से downfall होता है तो दोस्तों आपको कभी भी stock market के अंदर आपको अपने जमसम के ऊपर trading नहीं करता है करना है अपने आपको यह मत बोलना है कि यहाँ से market reversal जाएगा उपर जाएगा call side भे आपने लिया है तो मेरे को यहाँ पर profit हो जाएगा काभी सारे लोगों को मैं देखता रहे तो option trading के अदर option trading करेगा और जब भी loss होता रहेगा तो वहाँ से वह सोचे का भाई किसी तरीके से मेरा loss को recover हो जाएगा और इसी loss को recover करने के चकर में वो और भी ज़्यादा loss करते हैं तो दोस्तो कभी भी option trading के अंदर ये सारी गलती आपको कभी भी नहीं करना है जो कि ये एक बहुत ही बारा psychology है दोस्तो जो कि इस गलती के उपर आप लोगों काम करना है आपका strategy कोई भी strategy को use करते हो हर एक strategy आपको काम करता है लेकिन बस और बस अपने एजंशन को control करना होत करता है और loss को लेना भी सीखो दोस्तो अगर loss आज के डिट में लेना नहीं सीखो को तो आपको market कभी भी profit नहीं देगा कल के डिट में मेरा बात करूँ तो मैंने 32 रुपी के आसपस मैंने profit को generate किया हुआ था मातर एक लोट के अंदर मैंने काम किया था और आज मेरा 1100 का loss ह हो गया दोस्तों मैं यहां पे हार मान लएम ने तो गलत मेंने मान लिया कापी सार लोग यहां पे गलती नहीं मानेंगे और वहां पे trade को लेकर करके hold करके बेट जाते और इस वजह से उसको एक ही लट के अंधर 24005 का loss करके बेट जाता है और सूबह सुबह 9 वजह से लेकर यहां पर विडियो आता रहूंगों और यहां पर यूटीव चैनल पर प्राइज देम देनें students चैजे में आप लों को यहां पर बताने वाला हूं यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई हैं मैं पसंद आई लिए कड़ों और इसी तरीके के और भी ने ने content पाने के लिए चैनल को जो subscribe करना तो चलिए मिलता हो फिर एक नई वीडियो के साथ जब तक के लिए good bye